एलो स्विंट्स कैसे हैं आप सब लोग अकाउंट्स में सबसे बड़ी प्रॉब्लम है क्लास टाइम मैनेजमेंट की आपने सुना होगा मेजर्टी बच्चों से अकाउंट्स का पेपर छूट जाता है किसी का 10 नंबर, 2 नंबर, 5 नंबर, 6 नंबर, 8 नंबर का छूटना प्र पेपर छूट राए, कोई कोशिन छूट राए, वो प्रॉब्लम निये मेर नजर में, मेरी नजर में प्रॉब्लम ये है कि वो कुशिन आता था और फिर छूट गया, जो कुशिन नहीं आता, उसका छूट जाने से इतनी दिक्कत, इतनी तकलिफ नहीं होगी, हाँ, आप कुशिन पक्का नहीं छूटेगा अगर आपने इसको फॉलो कि और एंड तक देखा, बहुत काम की बात बताऊंगा, इसके अंदर पांच ऐसे टिप्स बताऊंगा, पांच ऐसी गलतियां समझ लो, जो आप एग्जामिनेशन हॉल में जनरली करते हैं, अपने 11 साल के एक्स 10.15 तक मुझे कोई लीना देना नहीं, कैसे फिल करते हो ठीक है, आप अच्छे से फिल करना गलती मत करना, 10.15 से लेकर 10.30 तक आदा घंटा आपको कोशिन पेपर मिलता है, जिसको क्लास आपने पढ़ना होता है, आप उसको सॉल्व नहीं कर सकते, कॉपी आप ओपन नहीं क कर सकते, कॉपी की सीला ब्रेक नहीं कर सकते, आपको इसको पढ़ना है, मैं आज रात तक एक वीडियो लेकर आऊंगा, जो बताऊंगा क्लास, इसको कैसे एक एक करके उटलाइस करना है, बाकी थोड़ा समराइस इस वीडियो में भी करूँगा, फिर ये जो तीन घंटा आ पांट बी बच्चो सच में, सच में पांट बी 30 मिनट में भी हो जाएगा, 15 मिनट कैशलो का, 5 मिनट रेशियो का, 5 मिनट कंपारिटिव का, बाकी 5 मिनट 4 MCQ में, कुछ थियोरी रहता है, तो 4 मिनट उपर नीचे हो सकता है, अराउंड 30 में इस से कम में तो नहीं हो आपको टीचर बोलेंगे, हर को इतनी देर में करना भाईया, 32 को बैठ के, आप क्लास वहां पर नहीं कर सकते है, घड़ी का स्टॉप बॉच लगा के टाइम, कोई कोई कोशिन देखते ही हो जाएगा, कोई कोई कोशिन दो से तीन मिनट लग जाएगा, कोई चाहन नमर कोश करेंगे, वो एक मैक्जिमम बना सकते हैं, इस से जादा कुछ नहीं, ठीक है, आगे देखते हैं, सबसे इंपोर्टेंट, सबसे जादा इंपोर्टेंट आपने सारे दोस्तों को बोलना, भाई, कोशिन को ढंग से, तसली से, शान्ती से, आराम से पढ़ना, और कोशिन की र अगर अगर आपने शुरू के पंदरा मिनट में, तो आपके बाद में लगभग सवा दो मिनट कम से कम तुमारे बच जाएंगे एक्स्ट्रा, और तो जो पांच M.C.U. कर ले तो दस मिनट फालतू, तो रास्त में रोते हो नासर, दो मिनट, दो मिनट, दो मिनट, बस यह वो सब खताम हो जाएगा, तो रोग'S बाद के जाएगा, तो कोश्चिन की रोखीरिम, हर साल बुछेक को बोलते हो पड़लो कोश्चिन की रोखीरिम्ट की ओसे रहा बनाके इंवड़सिंग, inward डा रास, और चाएंट के साथा कोश्चिन की अन्तों के वाटलो, आप साथ कर क्यारो कोशिण ढंग से पढ़ना रिक्वार्मेंट को अनलाइनिंग करना हमेशा ध्यान रखना अकाउंटेंसी में स्पेशली स्टेप वाइज मार्किंग होती है एक स्टेप भी लिखोगे आधा नंबर ही मिलेगा ना क्लास तब लगभग क्लास आपके 10-15 नंबर फालतू बन जाएंगे पूरे पेपर में तो आप कोशिश करो कि जादा से जादा से जादा स्टेप को खत ही है जब आप कोशिशन पढ़ रहे हो तो क्लास आप चिल होके कोशिशन पढ़ो कोई टफ पॉइंट आ गया कोई टफ चीज आ गई तो घबरा की खुद का मोराल डाउन मत कर दो बोलो कोई बात नहीं यह वाला टफ हैस को देखेंगे कैसे कर आगे देखते हैं आगे जो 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 है हरजीगे बना रहा है देखना क्लास क्या गेम है इसके पीछ देखो यार सज बताओ ना टाइम मैनेजमेंट सब की प्रोब्लम नहीं हो सकते आप सब वीडियो देख रहे हो एक बच्चे तक शेर करना चाहिए वीक स्टुएंट्स और टॉपर हो ताइम मै बच्चा है उसे असी नंबर के पेपर में से 20 नंबर का तो छोड़ना ही है किउपि वो उसको आता ही नहीं है अगर आपको रिलाइजएशिन की एंटरी नहीं आती भाई तुम क्या तुक्का मार लोग उसके अंदर तो ही तुम्हें असी में से आता है और क्यालकुलेट मत कर लग जाना मुझे कितने का आता है कितना नहीं आता विक्वास चीज यह सब तो आपको 3.6 मिनट मिलते हैं हर को करने के लिए तो यानि कि अगर तुम्हारे 2-3 कोशिन खराब है तो तुम्हें एक्स्ट्रा टाइम मिल रहा है कहीं न कहीं उतने चीज को करने में 180 मिनट मिल रहे हैं तो हव्वा बना रखाए कि टाइम नहीं चूट जाएं कि सब का नहीं चूटता है अर सबका पेपर नहीं चूटता है क जिनकी calculations खराब है, जिनोंने presentation का तरीका नहीं पता answer कैसे है, प्रेजंट करना है, वो revaluation account बना रहे हैं, तो फिर question पढ़ रहे है, capital account बना रहे हैं, फिर question पढ़ रहे है, भईया, एक ही बार बनाओ, revaluation capital account, सीधा उपर से उठाओ, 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 करता है, कोई भी question कहीं भी attempt कर सकते हो, 1, 7, 13, 3, 2, 9, कुछ भी करो, तो जो 100 बनाओ, इस question को पहले लिखना, शिद्दत से लिखना, क्यार, यह मुझे आता है, इसमें मेरी गलती नाओ, teacher इसमें नमर ना काटे, फिर जिसमें एकाद पॉइंट गलती है, उसको लेके चलो, जहां पर तुम अटक जाओ, वहीं छोड़ दो, आगे चलो, स्पेस छोड़ दो आगे बाद में आने के लिए, 50%, 25%, अभी percentage कालकुलेट मत करना, इस सब का मतलब सिर्फ ही है, जो पक्का आता है, पहले करो, फिर जितना ज्यादा steps आपको आते है, उन्हों को उठा लो, किसी है, जए टाइम लगजाता है, तो कोशिष करो, कि जो बड़े-बड़े कोशिños है उनको पहले नयुप्ता हो, जैसे पाट A सेपरेज अगा, पार्ट B सेपरेज रखना, बाट B सेपरेज रखना, पाट B सेशुरू करो, अगर पाट A सेशुरू करो, तो कांप्पनी तो आप तो का मार दोगे, नहीं आरा क्लाशन कर लोगे, बट बड़ा कोशिन अटक गया तो छे नंबर में तीनी दे टीचर, दो यह दे, चार यह दे, तो बड़े कोशिन फुल फ्लेज होने चाहिए, वह अटक ने ने चाहिए, तो मेरे हिसाब से, मेरे परसनल सजेशन है कि आप यहां से करो, मेरी बात समझेशन हो, शुरू के एक घंटा, अराम से शिद्दत से पूरा पेपर, टीचर को लगना चाहिए, शुरू की कॉपी जो है, वह अच्छी है, ठीक है, फिर थोड़ी सी स्पीड बढ़ाओ, टाइम देखो, एक घंटा हो गया, मैंने कहां तक क फिगर देखना चीजिए, अंसर देखना चीए बसक्शला हृ missiles का, 500 टैट भी एककांशो की बड़े है कॉछड ही अप्छी को बढ़ाए को इछ्वार्मान को पढ़ना, अगर तुमें को पाईके बढ़ागे को तुम धरें को तफुछेल में युघाँ प्रिंग ने वैट दिल धड़कने तेज उजाती, तो तफ पॉंट आगया, तो कोई बात नीना, करेंगे तो निए तो निम्ट कुछ समझेंगे, उसी पॉंट के तो नम्र कटेंगे, बाकी तो नम्र मिलेंगे, मूद खराब कर के आगे अगे अपना पूरा पेपर कभी खराब मत करना. Tip number two, कोशिश करो कि calculateion में समय बचाओ, distribution वगेरा overly करो, हर चीज पैन पर मत उतारो, short duty calculation, three ratio two है, 6 महीने का निकालना है, 6 महीने का मतलब आधा होता है, ध्यानकना, 6 महीने का मतलब आधा, 3 महीने का मतलब 1 चौता ही होता है, इसी तरीके से 5%, 10% और जिसे मालो आपको इंटरस निकाला है 50,000 का 6% 6 महीने का, तो मैं इसे 6% मानता ही निए, मैं इसको 3% देखता हूँ, मैं सीधे क्लास 3% निकालूँ, खतम बात, यह होगे 0-0 कड़ी है, 2-0 और 500 इंटू, इसे 3% सीधे निकालो, खतम बात, 1500, बात ही खतम होगे, तो आप इस तरीके से चोटी-चोटी क्यालकुलेशन, जी-र के इस्ट्रिबीशन में, गुडविल के इस्ट्रिबीशन में, गेनिंग रिशियो, रिशियो, चोटी-चोटी जीगे क्लास, करो, यहां साइड में करो, टीचर इसको देखेगा, इसको नहीं देखेगा, कॉपी आपकी सुंदर लगेगी फिर भी, ठीक है, तो कुशिश करो, कैल्कुलेशन, तराड़े 5 लाग है तो जी-रो हटाओ, लाखो की जी-रो हटाओ, जी-रो हटाओ, जी-रो हटाओ, लेकिन वर्की नोट में टीचर पढ़ेगा, इतना ही फ़रकुलेशन दोनों तरफ विल्कुल उसी तरीके सोती है, राइटिंग उपर नीचे होजा, चल जाना चाहिए, एक पेपर नीच उटना चाहिए, आंसर मैटर करता है, तीसरा, शुरू का पंदरा मिनिट, ध्यान से समझना, शुरू के जो पंदरा मिनिट तुम्हे बस दो काम करने है, प्यारे प्यारे से दो काम, सबसे पहला काम, जितने भी ओप्शन वाले कोशिंस है, छोटे नहीं बड़े, तीन नंबर, चार नंबर, छे नंबर, उनको रीड करना, देखना कि दोनों अप्शन में से किया जो आता है वो कर ले, समझ गया, तो उसको टिक कर लेना, कोशिं में तो कोशिं को पढ़ते वक्तना, खुद का मरा हुआ नहीं होना ची यह, लड़ने वाली दम होनी काया, मुझे नहीं आता नहीं आता शाही किया रहा था मुझे आया यही नहीं, तो यह मत सोचो, कु दूसरा काम पहला रीड करोगे, दूसरा जो वन मार्कर की थियोरी वाले कोशिंस होते हैं, अगर तुम्हे वो आते हैं, पैन से मार्क नहीं का सकते हैं, नखुन से हलका सा ठिक लगा देना वैसे गलत बात सिखारों माफ करना, लगिन यार पेपर में किस कुछ ना कुछ करके लाने ही पड़ेंगे, ठीक है, तो आपको शुरू में क्लास पता है, वन मार्कर वाले कोशिंस आपको आते हैं, आप किसी भी तरीकी से निशान लगा देना, कोई बाग कर देना कि हम भीया यार, ये चीज हमको लास्ट में लिखने हैं, फिर तुम्हें कॉपी बस उसका आ इसे हो गया तो भी तुम्हारे टीचर नंबर नहीं काटेगा बिलकुल, तो तो काटा कुटी मत करो कि लाइन गलत हो गई, चलेगा, लाइन नॉर्मली खीचो, थोड़ा एंगल बदल जाए, तो कोई फरक नहीं पड़ता है, ड्रेसिंग मत करो, सजाओ मत लाइन वाइन, बहुत टायम लगता है, तो प्लीज लाइन गई टायम मत लो, अंसर इंपोर्टन है चलास, चलास, और ओर ओर ली कोशिछ करो अंसर लिखने की, या आप पीछे से जारे हो, मालो जा रहे हो आप लाइन चलास, तो क्विटीवन, फिर आइगा निएन निगा उन्टी नहीं ठीक है, यह आप ध्यान अखना, और लिकरोगे, तो आपको पता रहेगा, और कौन सा कोशिन छूटा है, सीधा वहाँ पहुचोगे, नहीं तो पता पचे करते हैं, पन्ना पल्टा रहें, पार्ट पार्ट, देखना कितने पन्ना पल्टा नहीं किया वाजगी पेपर में, यह और नब्य सो भी लियाएगा, असी में से असी आ जाएगे, दूसरा, लास्ट, बार बार घड़ी मत देखना, जो मैंने बोताया, दो से ड़ाई गंटा और आदा गंटा, टीचर, एक गंटेम बल बजती है, तो समाझ जाना, एक गंटेम बल बजेगे, एक गंटा हो गया, अपने पास एक पानी की बोतल रखना, पानी गड़ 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 पीजाना, सिप लेते हैना, ताकि एक लास एंजाइटी, स्ट्रेस ना आए, रिलाक्स हो के पूरा पेपर देना, जाने से पहले वाश्रोम चले जाना, बीच में उठके बागना, दूना, बंद कर यहां वाँ ताका जाही करके दूसरों से अंसर की उमीद मत लगाना, अपना नीचे बैठा रहा है, यह किन मानू, जब मैं पेपर जेते हैं, मुरे बगल में कॉन बैठा है, मुझे यह तक पता नहीं है, तीन घंटे बस लिख लिख यहां पर निशान पढ़ जा जाता था कि हां भी पता है क्यार मुझे पता है यह वला कॉशिन का आंसर पता है, तसली से करना क्लास, बिल्कुल तसली से कोई जल्दी बाजी नहीं, ठीक है, उस पर पूरा नंबर लेके आने, सक्षिन ए एक जिगे, सक्षिन एक जिगे, जगे, एंड लास्ट क्लास, सब से पहले आप क्या करोगे, जो आपने टिक मार दिया था शुरू में M.C.Q. जो तुमको क्लास असान असान लगे इस कांसर तुमको पता था लाइक इंट्रस न कॉल से एरियर कितना परसंट लगता है, तुमको तुमको तुमने हलका निशान लगा दिया बाद है, बस मैं उठाके आ कुछ निशान लगता है, बस मैं असान लगता है, तुमको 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 करना क्यों कि वहां परसंटेज के कालकुलेशन होती है, और नमबर छूटता है, अन्जाइटी, स्ट्रेस, कुछ मतलो हमारा पेपर है, या तो थोड़े नमबर जादा आएंगे या असी में से असी आएंगे, सेवंटी आएंगे सेवेंटी आएंगे, सिक्स्टी आएंगे, अम नही जाएंगे, और यहां कि 78 वाले का क्लास पैकेज ऐना ही लगेगा, अपना बैस्ट दो, एकस्ट करो जो भी रिजल्ट है, दुनिया में कितना गम है, तुम्हारा गम कि अब आप आप लायफी इसी वी स्टेज में महनत कर आगे बढ़ सकते हो ये लास्टेज नहीं है इसके बात भी ग्जामिनेशन होगे अइस्टेवला बत्छा आगे शुब एकर नमबर लिया गगे कि आप जादर लियागो तो आप आगे नहींट जाओगे कल सुबह पांच वजे लाइवाओंगा, पूरा रिविजिन कराऊगा, तुम कॉपी किताब अपनी साइड में हटा देना, सब रिविजिन में करा दूँगा, रिलाक्स रहना, खुद पर भरोसा रखना, क्लास, रास्ट में बोलूँगा, अच्छे से पेपर देख आना, मैं मैं थीन के थीन प्रियम मौक टेस दिया पेपर, क्लास, वैसा ही आपको देखने को मिलेगा, तो प्राक्टिस कर लेना, क्लास, और जो टिप्स दिये हैं मैंने, उसको क्लास फॉलोग करना, डेफिनेटली आपका पेपर बहुत अच्छे जाएगा, अच्छे लगे लाइक क करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, BST की और दासू प्रेपरेशन कराऊंगा, सब्सक्राइब करके, नीचे कॉमेंट बताना, क्या आप रेडी हो, और जो भी दिक्कत है, बताओ क्लास, अभी अपने पास आज की रात पड़ियो पूरी कर लेंगे उसको, ठेक केर रिटे नेक्स वीडियो में.